सूपर बेबी की कहानी हेलो, मैं फ्यूचर डिपार्टमेंट स्टोर से आया हूँ और देखिये, मैं आपका ओर्डर लाया हूँ अरे, लगता है यहाँ पर कोई नहीं है कोई बात नहीं, मैं इसे यहीं रख देता हूँ अच्छा, मैं चलता हूँ मैं घर आ गया यह क्या चीज रखी है लिखा है पावफुल अल्ट्रा सूपर डिलक्स कैंडी पर यह तो मैंने ओर्डर नहीं किया था मुझे लगता है, यह गल्ती से यहाँ पर आ गई है मैं इसे वापस कर दूँगा यो चैन, आजाओ, आजाओ प्यारा बच्चा यह तो बहुत प्यारा है यह चोटा बच्चा कौन है? मॉम की फ्रेंड का बेटा है मॉम इसकी बेबी सिटिंग कर रही है यो चैन तो बहुत प्यारा है यह तो यह ख़बा में मॉम, इसे मुझे दीजिये ना कहाँ पर इसे ध्यान से खिलाना मुझे पता है माम आज़ो मेरे छोटे भाई मैं तुम्हारा भाई नोबिता हूँ पूपूपूपूपूपू अरे क्या हो गया लोबिका जहां करो नीचे गिर जाएगा यो जब आओ मेरे पास अब सोने का टाइम है सोजा क्या मैंने कुछ गलत कहा था तुम्हारी ही गलती है तुमने उसे गलत तरीके से पकड़ा हुआ था यह सोता हुआ कितना अच्छा लग रहा है जब तुम छोटे थे तो तुम भी ऐसे ही थे अरे याद आया मैं तो भूली गई थी कि मुझे आज बैंक जाना था अब मैं क्या करूं आप चले जाओ मॉम इसकी देखभाल हम कर लेंगे ऐसा ही करना पड़ेगा मैं इसका ध्यान रख लूँगा डोरे मॉन तू? क्या आपको पता नहीं है मैं असल में 22 सदी का बेबी सिटिंग रोबोट हूँ मॉम मैं तो भूली करना वैसे तो यूचंट सो रहा है और डोरे मॉन भी यहाँ पर है तुम लोग ध्यान रखना मैं जल्दी से वापस आ जाऊंगी ठीक है? अपना ध्यान रखेगा ओके बाई बाई माम यह हमें कहां मिलेगा? पता नहीं कहां है बाफ कीजेगा मुझे आपसे कुछ पूछना है हाँ पूछिए मेरा सवाल है कि आप क्या एली नाइटों का घर जानती है? मैं उनके घर के बारे में नहीं जानती चलिए कोई बात नहीं लगता है आप कहीं बाहर जा रही है हाँ कुछ काम से जा रही हूँ ओ अच्छा आप से बिकर बहुत अच्छा लगात है थीक है अरे योचा नीन से जाक गया है डोरे मौन लाला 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 टेंटन टेंटन लाला लाला हेलो बीबी तुम उठके गुड ओनिंग मैं हूँ डोरे मौन तुमसे मिलकर अच्छा लगा डोरे मौन की तुमने क्या किया अजीब बात है फिर ट्राइ करता हूँ लाला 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 तिंटन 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 लाला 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 इसे शाय के दर रहा है ऐसा बिलकुल मत कहो 22 सभी में ये बहुत मश्यूर है समझके तू शाय इसे ये सब अजीब लग रहा हो अच्छा ठीक है मैं कुछ और ट्राइ करता हूँ सुनो बेबी सुनो ये रुक जाओ ये रो रहा है ये तो बहुत अजीब बात है ना नो बिता तुमने तो कहा था तुम बेबी सिट्टिंग रोबोट हो लेके ऐसा लग नहीं रहा क्या कहा ये देखो मुझे ये फिर देखो मुझे हाँ मुझे याद आया मैं अपने बच्पन के खिलोने लेकर आता हूँ पर उसे किस तरह के खिलोने बसंद आएंगे क्या उसे कॉमिक बुक अच्छी लगेगी ये क्या है ये तो कैंडी है मैं हूँ घूड़ा एकॉड़ा हूड़ा तिक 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 ये तुम क्या कर रहे हो मैं इसे घुड़े की सवारी कर आ रहा हूँ लेकिन उसे मज़ा नहीं आ रहा अच्छा ऐसी बात है क्या यो चैन आ अपना मूँखो लो बोलो आ अरे वाँ ये हस रहा है तुमने उसे क्या खिलाया नो बिता मैंने इसे पावफुल अल्चा सूपर डिलक्स कैंडी खिलाई अच्छा अच्छा ये तो तुमने बहुत अच्छा किया कि तुमने इसे पावफुल क्या कहा अच्छा हुआ ये तुमने ठीक नहीं किया तुम्हें पता है जो भी ये कैंडी खाता है वो बहुत शक्तिशाली हो जाता है अब पता नहीं क्या होगा ये बहुत खत्रनाक है ये तुमने क्या किया अब ये चोटा सा बच्चा बहुत शक्तिशाली हो जाएगा नोबिता तुम्हें अंदाजा भी नहीं है अब क्या होने वाला है जल्दी से इसके मूह से वो कैंडी देखालो जल्दे करो योचान चलो पना मून खोलो बोलो आ मुझे दिख रही है लो बता तुम खेकता हो मुझे छोड़ो सुनो डोरेमान तुम योचान को मेरे कमरे में क्यों लेकर आयो मैं इसे बाहर नहीं ले जा सकता बाहर ले गया से तबाही मचा देगा प्लीज कुछ करो डोरेमान की यह सब तुम्हारी गलती की वज़े से हुआ है तुमने इसे कैंडी दी है क्यों गल्पी मेरी नहीं तुम्हारी है तुम्हें केंडी को वहां क्यों रखा था बताओ दोरे मौर हमें उसके मुझसे केंडी निकालनी होगी चादी कुछ करते हैं देखो योचान मैं तुम्हारे लिए कितनी बड़ी केंडी लेकर आया यह बहुत टेस्टी है खाके देखो पहले तुम मुझे वह वाली दो फिर मैं यह वाली देता हूँ लगता है इसे भूख भी ज्यादा लगती है योचान नहीं योचान बार मत जाओ बार खत्रा है चलो यहां हो मेरे पास नहीं नहीं रुक जो अरे रुको योचान बाहर बहुत ठंड है ना अब क्या करें योचान बाहर बहुत ठंड है ना अब क्या करें तुम दोनों आखिर कर क्या रहे हो जियान सुनियो भागो यहां से लेकिन हुआ क्या है बेबी से तुम दोनों इस बच्चे से माफी मांग रहे हो तुम दोनों कितने बड़े डर पोखो रुको मैं तुम्हें अभी उठा लेता हूं आ जाओ कितना प्यारा बच्चा है एसे कैसे अरे वा तुम्हारे साथ बच्चे बहुत खुश रहते हैं जियान सुनियो मुझे ऐसा लग रहा है इसे मैं बहुत पसंद आ रहा हूं है जियान क्या तुम हमारी मदद करोगे जियान क्या करना है अच्छा तो तुम दोनों ये कहना चाहते हो कि मैं इस बेबी को सुला दूँ हाँ तुमने सही कहा अरे सोजा लगता है काम बन जाएगा नोबिता अरे डोरे मौन फिर हम कैंडी इस के मूँ से आसानी से निकाल सकत इसे तो लगता है मेरी आवाज बहुत पसंद आई चलो गाना गाता हूँ क्या मैं हूँ जियान बच्चों को मैं सुला देता हूँ क्या पार्ख है बच्चे आराम से सोजा सोजा वैसे एक बात कहूँ ये कार है बहुत बढ़िया खैर ये किसी और की है उस घर के पास रोको ओके तो आज का काम हम यहीं करेंगे ठीक है हाँ हाँ क्यों नहीं जल्दी से करते हैं हमें यहां अपना काम जल्दी से करना होगा आराम से धीरे और लगातार कोशिश करने बालों की कभी हाँ नहीं होती बात तो सही है देखने में तो ये घर कोई खास नहीं लगता कोई नहीं अंदर चल कर पता चलेगा दर्वासा खुला क्या? अरे नहीं अब क्या हुआ? ये तो पहले से खुला है क्या कहा दर्वासा खुला है? अगर चोर अंदर आ गए तो क्या होगा? तुम भूल गए क्या? चोर तो हम ही है तो सेखो मुझे बताने की कोई ज़रूरत नहीं है मैं अच्छी कर जानता हूं सम्खे जाटो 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 जितना कहा जाए बस उतना ही करो मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा यहां की हालत तो बहुत ही खराब है इधर देखो ये स्लाइडिंग डोर तो ठूटा हुआ है अच्छा एक बात बताओ तुम्हें यहां पर सब कुछ अजीब नहीं लग रहा हाँ, नहीं, पर कुछ समझ नहीं आ रहा मुझे लगता है कि इन्होंने जान बूच कर अपने घर का ऐसा हाल बनाया है ताकि लोग कह सकें कि ये खरीब है मुझे भी यहीं लग रहा है, बात तो सही कह रहे हो मेरे खयाल से इन्होंने पैसा कहीं चुपा कर रखा होगा यहां तो कुछ भी काम का नहीं मिल रहा है हाँ, सही कह रहे हो, लेकिन हमें ढूणते रहना होगा सारी जगा तो छान मारी अब कहां ढूणे देखो, मुझे भी नहीं पता, पर कुछ भी हो जाए हमें पैसा ढूणना होगा यहां ज्यादा देर रुकना बेकार है पर हम यहां से खाली हाथ तो नहीं जा सकते बच्चा अब यह बच्चा कहां से आ गया, यह बताओ मुझे यह आखिर हो, क्या रहा है रुको, रुको, चुप हो जाओ एकदम, शायद यहां पर कोई और भी हो देखते हैं यहां पर तो और भी बच्चे हैं लगता है यह सब सो रहे हैं चलो हम अपना काम करते हैं इस कमरे की हालत तो बहुत ही खराब है चलो अब किचन के तरब चलते हैं देखो जो कुछ भी करना है जल्दी करो देखो बच्चे हमारा पीछा मत करो अरे यह बच्चा तो हज रहा है शायद यह तुमको पसंद करता है ऐसा करो तुम इसके साथ खेल लो तुम अपना मूँ बंद रखो बहुत ही प्यारे बच्चा है यह अरे क्या हुआ कुछ तो बोलो तुम यहाँ पर ऐसे क्यों पड़े हो यह सब कैसे हुआ चलो अब जल्दी से हो जाओ ऐसा लगा जैसे बच्चे ने मुझे फेक दिया तुम भी कैसी बाते कर रहे हो बला यह छोटा बच्चा ऐसे कैसे कर सकता है बोलो सही कह रहेगो शायद धकान की वज़ना से ऐसा लगा तेखो बच्चे हमें जरूरी काम कर रहे हैं इसलिए तुम्हें अपने आप खेलना होगा समझ रहे होना हे बच्चे ऐसा मत करो छोड़ो भी उसे छोड़ो उसे छोड़ो छोड़ो उसके लाब को छोड़ो छोड़ो अ-ठाट शोड़ो छोड़ मैं तुम्हें नहीं चोड़ा हुआ यह लोग यहां कैसे आ गए मुझे नहीं पता तुमने तो हमें परिशान करके रख दिया आप लोग कौन हो और यहां कैसे जैसा कि तुम देख सकते हो हम लोग चोर हैं समझें कि अपना मुझ बंद रखा करो तुम यह बात जानते होना कि मैं कितना बड़ा जोर हूं लेकिन किसी ने सुन लिया तो क्या होगा बोलो पैसे यह बात तो सही है तो चलो यहां से भागते हैं फिर सही का क्यों चैन उन चोरों के पीछे गया है डोरे मॉन अब तो मैं है उसे संभाल सकता हूँ क्योंकि मैं 22 सदी का बेबी सिटिंग रोबात हूँ मेरे लिए यह बहुत आसान है तुम्हें यह कहना गरूरी था भी अज तो हम हसी गहते समझो उस बच्चे ने तो नाथ में दम कर दिया क्या हो गया क्यों नहीं रही यह बच्चा तो यहां पर भी आ गया बच्चे हमें जाने तो हमारी गाड़ी को छोड़ दो अच्छा वो देखो वहां पर क्या है आज हमारे साथ यह हो क्या रहा है यह तो पीछे ही पा गया अब गाड़ी और किसने देश चलाओ कितना हो सके उतनी देश चलाओ मैं तो फूल स्पीड पर चला रहा हूँ योचैन ठीक तो होगा ना उसके मुँमें वो कैंडी है तो उसे कुछ नहीं होगा क्या मतलब मेरा मतलब है कि जब तक उसके मुमें वो कैंडी है वो बहुत शक्तिशाली रहेगा लेकिन जैसे ही वो कैंडी खत्म हो जाएगी वो फिर से नॉमल हो जाएगा इसलिए वो कैंडी खत्म होने से पहले हमें उसे ढूनना होगा ये तुम क्या कह रहे हो डोरे मॉन अब हम क्या करें अरे वाह ऐसी ठंडी हावा देने वाली कार भी मुझे पसंद है रुक जाओ हम तुम्हें लेने आ रहे हैं मुझे खुश है कि तुम ठीक हो योचान चलो घर चलते हैं आजाओ लगता है वो तुम्हें पसंद नहीं करता हम उसे जबरदस्ती भी नहीं उठा सकते अब हम कुछ नहीं कर सकते क्या योचान को मॉम तो पसंद है ना समझ गया नॉमल वेग, गपड़े, नेकप सेट ओहो, मुझे पहले ये खराल क्यों नहीं आया योचान मॉम को पसंद करता है इसलिए मैं उनके जैसा बन गया हूँ रखे मैंने फासले अब लोग पुछे का तू अब ना गए में को छोड़के सब फिर भी हार नहीं माना कब रखे मैंने फासले अब लोग पुछे का तू अब गए में को छोड़के सब फिर भी हार नहीं माना कब थम गया था वक्त आसू बेना नहीं रुक रहा था अटका था मैं सोच में हर बार वोही सोचता था को रहा था, खुटको मैं, हर पल में कोस्ता था, पूछ रहा था, तुदी कुटको हर बार दोज दे रहा था, क्या, हर वक मैं गलत हूँ, दिल को रखता साफ, फिर भी मुझे ही सबक्यो, मिलता है, मिलता है, फूल भी तो खिलता है, आखिर खिला हुआ, फूल एक दिन भी ख तोस गलत पिर भी कभी हाथ नहीं छोड़ा मैं आज हो ही दोस बोता क्यों दोस्ती नेमि भाता तू क्या चल रहा आज मेरे मन में रो रहा हूँ अंदर से में फिर भी किसको कुछ ने केह रहा हूँ कभी किसका बूरा नहीं चाहा किसी लड़की को पूरे नजर या से ना देखा फिर भी खुशे सब चले गए आगे पीछे मुझे छोड़के गए सब अकेला रखे मैंने फासले अब लोगों पुछे कातुआ गए में को छोड़के सब फिर भी हार नहीं माना कब जब निकलते थे आशो तब कोई ने आया पोछने को जब हस रहूं मैं आज तो तेरे साथ मैं क्यू भसू गंदा नहीं देदा कोई सर रखने को तो आज तेरे साथ आके मैं यहां पे क्यू वे डू सीधी नहीं जिन्दगी एक खेले समझा बेड़ा तो तुझे किस पाकिया देरे मिठा बोले वाले मिठे काफी जगा फेले खबर नहीं है तुमें पर तो कुझ सही तो गेरे अंदेरे में जीरा तो मिलेगा कल सावेरा कुसे जीना सीख तुझे क्यू चाहिए सहारा माबाप को तु सुन अखली जग है ये सारा जो बीता है वो मुझ पे इन गानों में बता रहा नई खबर क्या गलत क्या सही है पता नहीं अगली बार हम मिलेंगे या नहीं है जीले बेडा तु आज को तु आज जैसे जिन्दगी है ये कभी फिर से मिलती नहीं है रखे मैंने फास ले अब लोग पुझे का तू अब गए में को छोड़के सब फिर भी हार नहीं माना कब चलो घर सेकते हैं बेबी तुम्हें बहुत सारी कैंडी मिलेंगी डॉरेमान डांबू कॉप्टर कहां गया अरे योच है अरे क्या बात है कैंडी तुम्हारे गले में अटक तो नहीं गई हे तुनो गाड़ी अभी रोको क्या कहां गाड़ी रोको आखिर तुम हमें आड़ो देने वाले कौन होते हो अब ये क्या कर रहे हो ये तुम क्या कर रहे हो क्या तुम आप गाड़ी रोकोगे बेलकुल नहीं ठीक है मत रोको लेकिन आगे सड़क तूटी हुई है क्या कहा यह पहले क्यों नहीं बताया क्या तुम दोनों को मज़ा आया तुम कुछ भूर रहे हो भागो यहां से अरे वाँ हम दोनों ने उन्हें भगा दिया केंडी का असर खत्म हो गया है बता अरे डोरी मॉन योचान ठीक थीक झाल थीक हो गया है है न योचान यह कितने आराम से सो रहा है न लेकिन योचान ने चोरो को भगाने में मदद की ऐसी बात है क्या अरे नोबिता हाँ मॉम योचैन को कहां ले गए थे पस थोड़ा घूमने चले गए थे योचैन अरे तुम्हें तो नीद आ गई है बेटा ये योचैन की मॉम है ये इसे घर ले जाने आई है और आंटी इसके जूते मेरे पास है ओ ओ छो बेटा हम घर जा र नहीं किया है ना तुम दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया बच्चो फिर मिलते हैं बाई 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 नोबिता दोरे मॉम तुम दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया आज डिनर में मैं तुमारे लिए कुछ स्पेशल बनाऊंगी ठीक है ये हाँ मुझे लौपिता टोरी मॉन गर का ऐसा हल किसमें किया यो चैन वह बहुत चरारती था और फिर जोर आ गए मुझे पूरी बात सच सच पता दो बढ़ना आज तुम दोने